वर्दान उस दीव का मस्तक है मंदर में एक छिल मिलाता हुआ तीपक था जिसे देख कर किसी थुनले तारे का फान हो जाता था अर्थ रात्री व्यतीत हो चुकी थी चारों ओर भयाव सन्नाटा छाया हुआ था गंगाची की काली तरंगे परवत के नीचे सुखत प्रवासे पह रही थी उनकी बहाव से एक मनुरंजक राग की थ्वनी निकल रही थी ठोर ठोर नावों पर और किनारों के आसपास मलाहों के चूलों की आज दिखाई देती थी ऐसी समय में एक श्वीत वस्त्र थारणी स्त्री अश्ट भुजा देवी के सम्मुक हाथ बांधे बैठी हुई थी उसका प्रोण मुख मंडल पीला था और भावु से कुलींता प्रकट होती थी उसने देर तक सिर चुकाय रहने की पश्चात कहा माता आज 20 वर्ष से कोई मंगलवार ऐसा नहीं गया जबकि मैंने तुम्हारे चर्णों पर सिर न जुकाया हो एक दिन भी ऐसा नहीं गया जबकि मैंने तुम्हारे चर्णों का ध्यान न किया हो तुम जगतारनी महरानी हो तुम्हारी इतनी सेवा करने पर भी मेरे मन की अभिलाशा पूरी न हुई मैं तुम्हे छोड़ कर कहां जाओ माता, मैंने सैकडो व्रत रखे देवताओं की उपासनाई की तीर्थी आत्राई की परन्तु मनोरत पूरा ना हुआ तब तुम्हारी शरण में आई अब तुम्हे छोड़ कर कहां जाओ तुमने सदा अपने भक्तों की इच्छाई पूरी की है क्या मैं तुम्हारी दर्बार में निराश हो जाओ सुवाया इसी प्रकार देड़ तक विनती करती रही अकस्मात उसके चित पर अचेत करने वाले अनुराग का आक्रमण हुआ उसकी आखें बंध हो गई और कान में ध्वनी आई सुवाया मैं तुमसे बहुत प्रसन्य हूँ मांग क्या मांगती है सुवाया रोमांचित हो गई उसका हृदय थड़कने लगा आज पीस वर्षों के पश्चात महरानी ने उसे तर्शन दिये वो कांपती हुई बोली जो कुछ मांगूंगी वो महरानी देंगी हाँ मिले का मैंने बड़ी तपस्या की है अतेव बड़ा फारी वर्दान मांगूंगी क्या लेगी? कुबेर का धन? नहीं इंद्र का बल? नहीं सरस्वती की विद्या? नहीं फिर क्या लेगी? संसार का सबसे उत्तम पदार्थ वो क्या है? सपूत बेटा जो कुल का नाम रोशिल करे? नहीं जो माता पिता की सेवा करे? नहीं जो विद्वान और बल्वान हो? नहीं फिर सपूत बेटा किसे कहते हैं? जो अपने देश का उपकार करे? तीरी बुध्धी तो धन्य है जा तीरी इच्छा पूरी होगी